एवरीवन, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे निर्देशांक ज्यामिति का सारा फार्मूला, अर्थात इस चैप्टर में जितने फार्मूला यूज होते हैं वो सारा फार्मूला को डिस्कस करेंगे और बेसिक चीज़ें भी डिस्कस करेंगे कि इस इस चैप्टर से कैसे प्रश्न बनते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले निर्देशांक ज्यामिति को समझते हैं, ये होता क्या है। तो किसी भी बिंदु की स्थिति को दो अंकों के द्वारा अद्वितीय रूप से दर्शाने के लिए प्रयुक्त की जाती है। इन दो अंकों को उस बिंदु के क्रमशः एक्स निर्देशांक व वाई निर्देशांक कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कि बिंदु दो और तीन है, तो ये दो जो है एक्स निर्देशांक हुआ, ये तीन वाई निर्देशांक हुआ। अर्थात निर्देशांक की मदद से किसी भी बिंदु की स्थान को पता कर पाते हैं वह बिंदु कहाँ पर है। अब आगे देखिए, यहाँ पे लिखा है इसके लिए दो लंबवत रेखाएं निर्धारित की जाती है जिन्हें एक्स अक्ष और वाई अक्ष कहते हैं, जो कि आपको इस फिगर में आपको अच्छे से दिख रहा होगा। ये आपको एक्स अक्ष है। अगर यहाँ पे दो दिशा दिखाना है, जैसे इस राइट साइड में तो केवल एक्स है और बाएं साइड में उसी एक्स अक्ष को एक्स डैश बोला जाएगा। ठीक उसी प्रकार खड़ा खड़ी एकदम ऊर्ध्वाधर रेखा जिसको वाई अक्ष कहेंगे, इसको क्षैतिज रेखा कहेंगे। ध्यान से देखिए तो एक्स अक्ष को क्षैतिज ही रेखा कहा जाता है और वाई अक्ष को ऊर्ध्वाधर रेखा कहा जाता है। इस तरीके से आपको ध्यान रखनी है। अब ऊर्ध्वाधर मतलब सीधी खड़ा होता है, क्षैतिज मतलब सोया हुआ होता है, लेटा हुआ होता है। तो क्षैतिज रेखा को एक्स अक्ष कहते हैं, ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष कहते हैं। अब यहाँ पे ये भी समझेंगे कि यह मूल बिंदु क्या होता है। यहाँ मूल बिंदु होता है, अर्थात हम समझेंगे कि एक्स अक्ष और वाई अक्ष के कटान बिंदु को ही मूल बिंदु कहते हैं, जिसका निर्देशांक होता है जीरो कॉमा जीरो। अर्थात इससे ये हम समझते हैं कि मूल बिंदु पे x का मान भी जीरो ही होता है और y का मान भी जीरो होता है, अर्थात x निर्देशांक भी जीरो होता है, y निर्देशांक भी जीरो होता है। अब हम इस फिगर में ये भी समझेंगे कि ये जो चार भाग में बटा हुआ है, पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, तो पहले भाग को पहला चतुर्थांश बोलते हैं, दूसरे भाग को दूसरा चतुर्थांश बोलते हैं, तीसरे भाग को तीसरा चतुर्थांश और चौथे भाग को चौथा चतुर्थांश बोलते हैं। ये चतुर्थांश क्या है? अगर मान लीजिए कि पूरा एक वृत्ताकार मान ले तो पूरा एक वृत्त है, तो उसको अगर इस पार्ट में इस तरह से बांटेंगे, काटेंगे तो ये चार बराबर भाग में बट जाएगा। अर्थात पूरे एक भाग को चार बराबर भाग में बांटे हैं, जिसको हम चतुर्थांश कहते हैं। यानी एक पूरे भाग का चार, एक पूरे यूनिट इकाई का चौथाई, अर्थात चतुर्थांश। तो पहला चतुर्थांश, दूसरा चतुर्थांश, तीसरा चतुर्थांश और ये चौथा चतुर्थांश। अब हम ये समझेंगे कि कोई भी बिंदु का जो पहला चतुर्थांश होता है, प्रथम चतुर्थांश होता है, उसमें x का मान भी प्लस में ही होता है, y का मान भी प्लस में ही होता है। जब दूसरे चतुर्थांश में जाते हैं तो उसमें x माइनस में चला आता है लेकिन y प्लस में ही रहता है। और तीसरे में जब जाते हैं तो x भी माइनस की ओर है और y भी माइनस की ओर है, तो दोनों का निर्देशांक का जो चिन्ह होगा माइनस में होगा। और यहाँ पे जब चौथे में आते हैं तो x देखिए प्लस दिशा में है, y माइनस दिशा में है, तो इसमें x प्लस होगा, y माइनस में होगा। इस प्रकार से आपको पूछा जाएगा कि दो कॉमा माइनस चार किस चतुर्थांश में है, तो आप देख सकते हैं x की वैल्यू प्लस में है तो x की वैल्यू प्लस में चले जाते हैं, y का वैल्यू माइनस चार है तो y का वैल्यू माइनस चार यानी नीचे की ओर आएगा, अर्थात ये चतुर्थ चतुर्थांश में एग्जिस्ट करेगा, एग्जिस्ट करेगा अर्थात लाई करेगा, यानी मौजूद रहेगा ये बिंदु चतुर्थ चतुर्थांश में। ये आपने जान लिया। अब आपको ये समझना ज़रूरी है कि इसमें एक चीज़ पूछे जाएंगे, भुज क्या होता है और कोटि क्या होता है। तो कोटि जो बच्चों होते हैं वो एक्स निर्देशांक का मान होता है, और सॉरी भुज जो होता है वो एक्स निर्देशांक का मान होता है, कोटि जो होता है वो वाई निर्देशांक का मान होता है। अब मैं आपसे पूछूं कि दो कॉमा तीन में एक्स का मान कितना है तो दो है, y का मान कितना है तो तीन है। और हमेशा याद रखिए बिंदु जो होती है सबसे पहले x की मान लिखा जाता है, तब कॉमा देके y का मान लिखा जाता है। तो यहाँ पे आपने देखा कि x का मान दो है और y का मान तीन है, यानी कहेंगे कि x का मान ही को ही भुज कहा जाता है। इस बिंदु में भुज का मान दो होगा और कोटि का मान तीन होगा, क्योंकि कोटि मतलब y निर्देशांक का मान और भुज मतलब x निर्देशांक का मान होता है। अब आगे यहाँ पे देखिए आपको ये लिख लेनी चाहिए चतुर्थांश का चिन्ह। चतुर्थांश का चिन्ह प्रथम पाद में, पाद भी चतुर्थांश को ही कहा जाता है, पाद मतलब चतुर्थांश। जैसे मान लीजिए कि ये प्रथम पाद हुआ, दूसरा द्वितीय पाद हुआ, ये तृतीय पाद हुआ, ये चतुर्थ पाद हुआ, अर्थात चतुर्थांश हुआ। अब आगे यहाँ पे देखिए आपको समझ आएगा कि ये प्रथम पाद में दोनों का ही मान प्लस में होता है, द्वितीय पाद में x का मान माइनस और y का मान प्लस, जो कि मैंने अभी समझाया। अब यहाँ पे देखिए भुज का अर्थ होता है x बिंदु का मान, मूल बिंदु का नियामक आपको पता है x का भी मान जीरो, y का भी मान जीरो, अर्थात मूल बिंदु का नियामक निर्देशांक जीरो जीरो होता है, नियामक मतलब निर्देशांक होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। कोटि मतलब y का मान होता है, आपको मैंने अभी समझाया। दूरी का सूत्र आपको याद रखना है, सबसे पहले रूट अंडर लगा देंगे, x का अंतर यानी x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y का अंतर यानी y two minus y one का होल स्क्वायर हो जाएगा। इस तरीके से ये रूट चढ़ा हुआ रहना चाहिए, दूरी सूत्र होते हैं। ये दूरी सूत्र दो बिंदु की दूरी ज्ञात करने के लिए होती है। मान लीजिए कि ए बिंदु पे अगर आपको बिंदु दिया है, ए बिंदु का मान एक्स वन वाई वन और वहीं कुछ दूरी पे बी बिंदु दिया है एक्स टू और वाई टू, तो ये जो ए और बी बिंदु के बीच की जो दूरी होगी वही दूरी ज्ञात करने का ये सूत्र होता है। अब आगे यहाँ पे देखिए मध्य बिंदु का सूत्र। मध्य बिंदु का सूत्र भी आसान है। ए बिंदु मान लीजिए आपको यहाँ पे चार दे दिया है और छः दे दिया है और कुछ दूरी पे बी बिंदु दे दिया है आठ कॉमा बारह। इस प्रकार से इस ए और बी के मध्य जो बिंदु होगा वो क्या होगा, तो आपको करनी क्या है, ये ये बिंदु भी तो एक्स और वाई के रूप में हुई होगी, मध्य बिंदु भी है तो मध्य बिंदु भी एक्स और वाई निर्देशांक के रूप में होगा। तो मध्य बिंदु का जो एक्स एक्स बिंदु निकालना है, मध्य बिंदु का जो एक्स नियामक अर्थात एक्स निर्देशांक निकालना है, तो इस ए और बी बिंदु के एक्स का मान को जोड़ देंगे, अर्थात चार प्लस आठ होगा बटे दो हो जाएगा। और y का अगर मध्य बिंदु, y मध्य बिंदु का y का मान निकालना है, अगर मध्य मध्य बिंदु में जो y निर्देशांक है उसका मान निकालना है तो इस दोनों बिंदु के y के मान को जोड़ देंगे, अर्थात आठ छः और बारह, छः और बारह जोड़ देंगे और दो से भागा दे देंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे छः बारह अठारह, अठारह बटे दो अर्थात नाइन आ जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ से ये सूत्र कैसे याद रखनी है, तो दो बिंदु के बीच की दूरी को बोलेंगे x one plus x two, sorry दो बिंदु के बीच की मध्य बिंदु का सूत्र होगा x one plus x two बटे दो होगा, यानी एक्स बराबर हो जाएगा। और वाई नियामक अगर निकालना है मध्य बिंदु का तो दोनों वाई को जोड़ देंगे, y one plus y two बटे दो कर देंगे, तो ये जो होगा मध्य बिंदु के निकालने का सूत्र हुआ। अब आगे देखिए विभाजन सूत्र समझते हैं। विभाजन सूत्र भी यहाँ पे आसान है। ए और बी बिंदु मान लीजिए आपको दिया हुआ है, आपको भी पता है कि ए बिंदु x one comma y one में दिया हुआ रहेगा और बी बिंदु जो है x two comma y two form में दिया रहेगा। और यहाँ पे कोई ऐसा कोई बीच में कोई ऐसा विभाजन करेगा, कोई बिंदु पे कोई इस लाइन को विभाजित कर देगा, मान लीजिए कि m अनुपात n में कर देगा विभाजित, और ये बिंदु को मान लेते हैं हम P बिंदु पे ये विभाजित किया गया है। अब ये P बिंदु पे विभाजित किया गया तो इसमें भी कोई x और y के रूप में बिंदु रहा होगा। अगर जिस बिंदु पे विभाजित किया गया है m और n अनुपात में, तो बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है। वही x का मान का सूत्र होगा, यहाँ पे y का निर्देशांक का सूत्र होगा, वो निकलेगा कैसे, तो बहुत ही आसान है। अगर आपको x का निर्देशांक अगर निकालनी है तो केवल आपको x से मतलब रखनी है। तो x बराबर इस वाले x का मान होगा, x बराबर इस वाले m को गुना करेंगे उधर वाले x से, और इधर वाले n को गुना करेंगे इधर वाले x से, अर्थात देखिए m गुने x two plus n गुने एक्स वन होगा बटे इन दोनों अनुपात को जोड़ के भागा दे देंगे। अर्थात आपको क्या समझनी है कि ये जो m है उधर वाले x से गुना होगा, अर्थात m गुने एक्स टू होगा, प्लस ये n जो होगा उधर वाले x से गुना होगा n इंटू एक्स वन बटे जो हो जाएगा ये m और n को जोड़ के भागा देंगे। यानी आपको समझ में आ गया होगा कि इस फार्मूला क्या होगा, x बराबर होगा m गुने एक्स टू प्लस एन गुने एक्स वन बटे m प्लस एन। उसी प्रकार y निकालेंगे तो केवल y से मतलब रहेगा, m गुने वाई टू प्लस एन गुने वाई वन बटे m प्लस एन, यानी दोनों केस में m प्लस एन से भाग देना होता है, जितने अनुपात में आप भागा विभाजित करते उस अनुपात से भाग देना होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे समझनी है, तो ये आपको याद रखना होगा। त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल आपको ये पता होनी चाहिए, ये त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल है, ये कब आपको अप्लाई करनी है मैं बता देता हूँ। अगर कोई त्रिभुज, अगर आपको तीन बिंदु से त्रिभुज बनता है आपको पता है, तो ए बिंदु मान लीजिए दिया हुआ रहेगा x one comma y one, उसके बाद बी बिंदु भी आपको दिया हुआ रहेगा X two comma Y two, उसके बाद सी बिंदु भी अगर आपको दिया रहेगा X three comma Y three, इस तरीके से। अब ये तीनों बिंदु से जो त्रिभुज बनेगा, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र डायरेक्ट याद रखना है। अब आपको ये सूत्र इस तरह से याद रखना है, एक बट्टे एक बट्टे दो, उसके बाद bigger bracket X one into Y two minus Y three plus X two into Y three minus Y one plus X three into Y one minus Y two. ये याद कैसे रखनी है, मान लीजिए कि कोई वृत्त बना लेते हैं और इस वृत्त में क्या करना है आपको, यहाँ पे एक लिख दीजिए, यहाँ दो लिख दीजिए और यहाँ तीन लिख दीजिए और आपको घड़ी की दिशा में चलनी है। आपको केवल क्या करना है, X one X two X three बाहर रखनी है, केवल आपको अंदर में वाई किसमें किसमें घट रहा है वो याद रखनी है। तो अब आपको कैसे घटाएंगे वाई को, वो डिपेंड करेगा एक्स वन से, एक्स टू से और एक्स थ्री से, जो कि बाहर है। अगर मान लीजिए कि यहाँ एक्स वन हुआ है तो यानी वन लिखाया हुआ है तो टू और थ्री बचा है, अर्थात Y two minus Y three हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार जब एक्स टू के पास जाते हैं तो एक्स टू दूसरा लिखा हुआ है, तो दूसरा जब एक्स टू लिखाया हुआ है तो Y three minus Y one होगा। ठीक उसी प्रकार जब एक्स थ्री के पास चलेंगे तो एक्स थ्री लिखा हुआ है, उसके बाद Y one minus Y two होगा, यानी हम घड़ी की दिशा में आगे बढ़ते चले जाते हैं। इस तरीके से आपको याद रख लेनी है। अब आगे देखिए संरेख होने का सूत्र वहीं से आता है, इसी से केवल एक बट्टे दो हटा दीजिए, एक बट्टे दो हट जाएगा और संरेख होने के कंडीशन में बराबर में शून्य कर देनी है। यानी त्रिभुज क्षेत्रफल का मान जब शून्य हो जाए तब वो संरेख होने का सूत्र बन जाता है, क्योंकि संरेख मतलब होता है तीन बिंदु एक ही एक ही रेखा पे हो, संरेख है वो। मान लीजिए ए बिंदु दिया है, बी बिंदु दिया है, सी बिंदु दिया है और तीनों बिंदु एक ही रेखा पे लाई करे, एग्जिस्ट करे, तो ये तीनों बिंदु जब एक रेखा पे होगा तो कभी त्रिभुज का निर्माण नहीं करेगा और त्रिभुज का जब निर्माण ही नहीं होगा तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र बराबर में जीरो आ जाएगा। ठीक उसी प्रकार से संरेख होने का सूत्र आपको यहाँ से याद कर लेना है। तो इस तरीके से संरेख होने का सूत्र एक दूरी सूत्र का भी यूज करके होता है। जैसे मान लीजिए कि ए बिंदु यहाँ है, बी बिंदु यहाँ है और सी बिंदु यहाँ है, तो संरेख ये तीनों बिंदु तब भी हो जाएगा जब ए से बी की दूरी निकाल लेंगे। मान लीजिए कि आपका ए से बी की दूरी आया दो यूनिट और बी से सी की दूरी आया चार यूनिट, तो कहा गया है कि ए से बी की दूरी और बी से सी की दूरी जोड़ देंगे तो बराबर होनी चाहिए ए से सी की दूरी, और सच में अगर ऐसा होता है तो वो तीनों बिंदु आपस में संरेख होगा। तो ये चीज़ें हैं दूरी सूत्र का यूज करके, यानी यहाँ पे ए से बी की दूरी, बी से सी की दूरी जोड़ देंगे तो ए से ए की सी की दूरी के बराबर ही होगा। ऐसा कंडीशन में वो तीनों बिंदु संरेख होगा। अब आगे यहाँ पे अगले वीडियो में जो है आपको मैं समझाऊंगा त्रिकोणमिति का फॉर्मूला सारा। Thank you so much video देखने के लिए।